CM सुक्खू ने फिर दोहराई High Court द्वारा असंवैधानिक बताए जा चुके Water Cess को लेने की बात। मुख्यमंत्री बोले, पानी पर टैक्स वसूलने के लिए नया कानून लाएगी प्रदेश सरकार। डेढ़ साल पहले मशहूर कॉमेडियन रहे Punjab के CM ने सुक्खू सरकार के Water Cess का मजाक उड़ाते हुए पास करवाया था निंदा प्रस्ताव। Himachal High Court में उनतालीस के करीब हाइड्रो पावर कंपनीज द्वारा Water Cess को इलीगल करार देते हुए दायर की गई थी याचिका। मुख्यमंत्री बोले, कल Shanan Project की सुनवाई के दौरान प्रदेश सरकार द्वारा खड़े किए जाएंगे Best Advocates. Deputy CM Agnihotri कर रहे थे गत वर्ष Water Cess से सालाना चार हजार करोड़ की आमदनी होने के दावे। Salary व पेंशन देरी से देने पर विपक्ष द्वारा सरकार के दिवालियेपन के कगार पर होने की बात को सेशन के आखिरी दिन CM ने गलत बताया।
ये ठीक है कि कोर्ट में उन्होंने अपने पक्ष को मजबूती से रखा होगा, उसका स्टे है। कल ही हमारा 11 तारीख को केस लगा है शानन का। हमने वहां कहा है कि बेस्ट वकील खड़े कीजिए, पैसा जितना मर्जी लगे हम बेस्ट वकील खड़े करेंगे और प्रदेश के अधिकारों की रक्षा करने का दायित्व हमारी सरकार का है और हम उसको करेंगे। Water Cess के मामले में मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूं, आज इसके हम इस पर गंभीरता से विचार कर रहे हैं। प्रदेश का बहता हुआ पानी हमारी आय का मुख्य साधन है और हमने एक मीटिंग की है, वो मुख्यमंत्री महोदय से मेरी चर्चा हुई है कि यूनिवर्सल और यूनिफॉर्मिटी में जो भी पानी प्रदेश से बहता है, चाहे वो बांध के रूप में स्टोरेज होता है, हम उस पर आने वाले समय में एक नया Act लेकर आ रहे हैं ताकि जो पानी जो हमारा बहता है उस पर हम किस प्रकार की यूटिलाइजेशन ऑफ वाटर के रूप में लेवी लगा सकें।
ਤੋਂ ਕਾਂਗਰਸੀਆਂ ਨੇ ਨਵਾਂ ਸਿਆਪਾ ਛੇੜਤਾ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨਵੀਂ ਨਵੀਂ ਬਣੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬਿੱਲ ਲਿਆਉਣ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਦਿਲ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਦਿਲ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਦਲੇਰ ਦਲੇਰੀ ਦਿਖਾਈ ਹੈ, ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਹਿਮਾਚਲ ਵਾਲਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਪਾਣ- ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਪੈਸੇ ਦਿਆ ਕਰੋ, ਸੈਸ ਲਾਵਾਂਗੇ। ਨਹੀਂ, ਉਹ ਕਰੰਟ ਵਾਲਾ ਪਾਣੀ ਦਿੰਦੇ ਆ ਜੀ ਸਾਨੂੰ।
1200 करोड़ रुपए का वो सेस उन्होंने लगाया, जिसमें 336 करोड़ ये हरियाणा के हिस्से में आएगा। तो हमने उसके लिए बिल्कुल मना किया कि ये जो एक इंटरस्टेट समझौते होते हैं उसमें कोई भी स्टेट वन साइडेड ऐसा कोई फैसला नहीं ले सकते, इसलिए हम उस उनके ऑर्डिनेंस की भावना को नकारते हैं।
पानी हमारा है, मैंने पहले भी कहा, पानी हमारा है। पानी के जो राइट्स हैं उनका, उनको दोहन करना, और इसीलिए हमने सात दशमलव एक नौ फीसदी जो हमारा हिस्सा है पानी का, उसका मसला भी हमने उठाया है। Water Cess हमने लगाया है, और ये हमारे पानी जो है स्टेट सब्जेक्ट है, पानी राज्य का सब्जेक्ट है, बिजली केंद्र का सब्जेक्ट है। पानी पे टैक्स किसने लगाया? पानी विभाग ने। तो ये राज्य का अधिकार है, राज्य ने अपने हिसाब से Water Cess लगा दिया। चार हजार करोड़ रुपया इससे अर्जित हो सकता है, चार हजार करोड़ रुपया।
हिमाचल के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने डेढ़ साल बाद एक बार फिर हिमाचल High Court द्वारा असंवैधानिक करार दिए जा चुके पानी पर टैक्स अथवा सेस लगाए जाने संबंधी कानून लाए जाने की बात कही। मुख्यमंत्री ने कहा कि हिमाचल की नदियों का पानी प्रदेश की संपदा है और सरकार जल उपकर अथवा पानी पर लेवी लगाए जाने संबंधी नया कानून लाएगी। उन्होंने कहा कि बेशक High Court द्वारा Water Cess पर रोक लगाई गई है, मगर उनकी सरकार इस मुद्दे को मजबूती से उठाएगी और कल होने वाली Shanan Project संबंधी केस की सुनवाई के दौरान Best Advocate प्रदेश सरकार खड़े करेगी। गौरतलब है कि इससे पहले लास्ट ईयर भी सरकार ने Water Cess संबंधी कानून लाकर वाटर कमीशन का गठन किया था, मगर करीब उनतालीस हाइड्रो पावर कंपनी ने इसे इलीगल करार देते हुए High Court में याचिका दायर की थी, जिसके बाद हिमाचल High Court ने इस Act को खारिज करते हुए कहा था कि प्रदेश सरकार को इस तरह का कानून बनाने का कोई संवैधानिक अधिकार नहीं है। उस दौरान मशहूर कॉमेडियन रह चुके Punjab के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने Water Cess पर सुक्खू सरकार का मजाक उड़ाते हुए कहा था कि करंट वाला पानी देंदे तुसी। Punjab सरकार ने जहां इस बारे निंदा प्रस्ताव भी पास किया था, वहीं हरियाणा के तत्कालीन मुख्यमंत्री ने भी इसे वाटर ट्रीटीज की अवहेलना करार देते हुए प्रदेश को सेस देने से साफ इनकार किया था। दोनों मुख्यमंत्रियों के बयान के बाद CM सुखविंदर सुक्खू ने भी एक स्टेटमेंट जारी की थी, जिसमें उन्होंने Water Cess सरकार से नहीं बल्कि बिजली बनाने वाली कंपनियों से लेने की बात कही थी। उस दौरान डिप्यूटी CM मुकेश अग्निहोत्री ने कई बार मीडिया से बातचीत में कहा था कि Water Cess से प्रदेश सरकार को सालाना करीब चार हजार करोड़ की इनकम होगी, जिससे सूबे का आर्थिक संकट दूर होगा। गौरतलब है कि कर्मचारियों को समय पर तनख्वाह व पेंशनर को पहली तारीख को पेंशन न दे सकने वाली प्रदेश सरकार रिसोर्स मोबिलाइजेशन अथवा आमदनी बढ़ाने के लिए पानी, शराब, सीमेंट व पेट्रोल डीजल आदि पर टैक्स बढ़ाने जैसे कई उपाय कर रही है, मगर महज दो साल में करीब चौबीस हजार करोड़ का कर्ज ले चुकी सुक्खू सरकार की आर्थिक हालत में फिलहाल सुधार होता नजर नहीं आ रहा है। भाजपा अथवा विपक्ष लगातार आर्थिक बदहाली का रोना रो रही प्रदेश सरकार द्वारा एक हजार से ज्यादा संस्थान बंद किए जाने, पहले ही साल में पेट्रोल डीजल के दाम सात रुपए से ज्यादा बढ़ाए जाने, दो साल में सीमेंट की कीमत सौ रुपए बढ़ने व विभिन्न कल्याणकारी योजनाएं बंद किए जाने जैसे सुक्खू सरकार की आमदनी बढ़ाने के उपायों को जन विरोधी करार दे चुकी है। बहरहाल करीब डेढ़ साल बाद एक बार फिर मुख्यमंत्री ने Water Cess का मुद्दा उठाया है और जानकारी के अनुसार इस बार प्रदेश सरकार सेस नहीं बल्कि लेवी के नाम से पानी पर टैक्स लगाने संबंधी नया कानून ला सकती है। Monsoon Session के आखिरी दिन आज मुख्यमंत्री ने विपक्ष अथवा भाजपा द्वारा किए जा रहे सरकार के आर्थिक दिवालियेपन के कगार पर होने संबंधी दावों को गलत बताते हुए कहा कि गवर्नमेंट रिसोर्स मोबिलाइजेशन का हर संभव प्रयास कर रही है।
ये ठीक है कि कोर्ट में उन्होंने अपने पक्ष को मजबूती से रखा होगा और हम उसका स्टे है। कल ही हमारा 11 तारीख को केस लगा है शानन का। हमने वहां कहा है कि बेस्ट वकील खड़े कीजिए, पैसा जितना मर्जी लगे हम बेस्ट वकील खड़े करेंगे और प्रदेश के अधिकारों की रक्षा करने का दायित्व हमारी सरकार का है और हम उसको करेंगे। Water Cess के मामले में मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूं आज इसके हम इस पर गंभीरता से विचार कर रहे हैं। प्रदेश का बहता हुआ पानी हमारी आय का मुख्य साधन है और हमने एक मीटिंग की है, वो मुख्यमंत्री महोदय से मेरी चर्चा हुई है कि यूनिवर्सल और यूनिफॉर्मिटी में जो भी पानी प्रदेश से बहता है, चाहे वो बांध के रूप में स्टोरेज होता है, हम उस पर आने वाले समय में एक नया Act लेकर आ रहे हैं ताकि जो पानी जो हमारा बहता है उस पर हम किस प्रकार की यूटिलाइजेशन ऑफ वाटर के रूप में लेवी लगा सके। उस दृष्टि से हमारी सरकार आने वाले 4-5 महीनों में कार्य कर रही है और हम इसको Act को आने वाले सत्र में लाने की पूरी कोशिश करेंगे। उससे भी तकरीबन काफी आय होगी।
अध्यक्ष महोदय, जब से सरकार बनी है, सुख की सरकार, व्यवस्था परिवर्तन, ताबड़तोड़ गरीब लोगों के ऊपर जो है वो बोझ डालने की कोशिश हो रही है। आपने आते ही डीजल की कीमतें सात रुपए बढ़ा दी, आपने कोई चीज छोड़ी नहीं। बिजली 125 यूनिट फ्री देते थे, आपको लगा कि आर्थिक संकट है, एक अच्छा बहाना है इस वक्त जो है वादा तो आप सत्ता में यहाँ, यहाँ बैठे हैं उस वादे के मुताबिक बैठे हैं जब आपने कहा था कि 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे, 300 यूनिट बिजली फ्री, उसकी वजह से यहाँ बैठे हैं। और खैर आपने इन वो वजहों का तो आपने तमाशा ही बना दिया, उन सारी चीजों का जिक्र क्या करना। लेकिन हम कह रहे हैं कि आर्थिक स्थिति प्रदेश की ठीक नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं है कि गरीब आदमी की कमर ही आप तोड़ दें। आपने पानी का रेट जहां दस रुपए एक नलके का होता था, आपने उसको कितना बढ़ा दिया, सौ रुपए कर दिया। आपका, आपकी टूटी चले चाहे ना चले, यानी नल चले चाहे ना चले, लेकिन सौ रुपए हर आदमी को जिसके घर में नल लगा है आंगन में, घर में, उसको आपको देना पड़ेगा। क्या इसको आप आर्थिक बोझ नहीं मानते हैं? लेकिन उसके बाद तो अब रहम करना चाहिए था थोड़ा। बीस महीने से आपने किसी वर्ग पर रहम नहीं किया इस प्रदेश में, और इस बिल के, बिल के लाने के साथ साथ में आपके यहां पर इस बात को लेकर साफ संदेश है कि आपके दिल में दया का भाव ही नहीं है। किसके ऊपर यह बोझ पड़ेगा? ठीक कहा विक्रम जी ने, इंडस्ट्री तो नमस्ते करके चले गई। हिमाचल प्रदेश में अध्यक्ष महोदय, इंडस्ट्री आने का सबसे बड़ा अट्रैक्शन था कि एश्योर्ड पावर सप्लाई मिलती है और सस्ती पावर सप्लाई मिलती है।
ये दो वजह बहुत बड़ी वजह थी। हालांकि हमारा कनेक्टिविटी जो है इंडस्ट्री को जितनी चाहिए, जिस तरह की चाहिए, उस तरह की नहीं है, ना रेल आती है और बाकी सड़कों की हालत भी आप देख रहे हैं, अब सुधार हो रहा है उन चीजों में, लेकिन उसके बावजूद भी सस्ती बिजली मिलेगी और एश्योर्ड पावर सप्लाई हिमाचल प्रदेश में मिलेगी, इसलिए इंडस्ट्री हिमाचल प्रदेश में आई। अब हम हाइडल सेक्टर में हमारा जनरेशन जो है पावर कितना ज्यादा है, हम दूसरे पावर सरप्लस स्टेट है, दूसरे स्टेट को देते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी अध्यक्ष महोदय, आज Punjab में हमसे सस्ती हो गई बिजली, हरियाणा में सस्ती हो गई, उत्तराखंड में सस्ती हो गई, उत्तर प्रदेश में सस्ती बिजली दे रहे हैं। कौन इंडस्ट्री वाला हिमाचल प्रदेश में आएगा इन्वेस्ट करने के लिए?
पानी पानी रे खारे पानी रे।
यहाँ गहनों की खूबसूरत कलेक्शन के साथ साथ उम्र भर का विश्वास मिलता है। ये है भूषण ज्वेलर्स, हिमाचल का ट्रस्टेड ज्वेलरी ब्रांड।